चोरा हा चोरा हा जीवन ऐसा चोरा हा एक सड़क शिक्षा के जिससे जीवन में उझे आ रहा है चोरा हा चोरा हा चोरा हा चोरा हा बहनो हम आज मिलकर सीखेंगे दो अक्षर जह और ओ जंडे की तरह लहराता ये अक्षर है जह जह जिससे जंडा शब्द बनता है आईए अक्षर जह कैसे बनता है देखें बड़ी ए तो तुम्हें यादी होगी वही इक वाली ये है बड़ी ए देखाना बड़ी ए को इस बड़ी ए के उपर वाले चांद को तोड़कर यहां रख तो और इसे मिला दो जंडे वाले गंडे से तो बन गया अक्षर जह एक बाद फिर देखो बड़ी ए इसका उपर वाला चांद उठा कर यहां रखा और इसे मिला दिया जंडे वाले देंडे से बन गया अक्षर चह नमस्ते नमस्ते क्यों बहनों मेरी रा देख रही हो ना मुझे भी तुम सबसे मिलने का बड़ा इंतुजार रहता है तुम मेरी बहनों आज हम लोग सीखेंगे अक्षर जब हो सकता है देखने में तुम्हें भुड़ा मुश्किल सा लगे पर मुश्किल तो बिल्कुल भी नहीं है बस इसको लिखने की में ये चोटी सी लगी फिर एक खूमिवी लगी फिर इसी के साथ एक और खूमिवी लगी उसके बाद बिंदी और ये दुम्हाली लगी फिर इससे लगी हुई एक लेटी हुई लगी ये खड़ा डंडा और उपर वही चत्वाली लगी इद्बाद फिर देखें कर देश की आजादी की लड़ाई में केवल मर्दों नहीं भाग नहीं लिया इसमें उनका पूरा-पूरा साथ और तो नहीं भी दिया था अब मैं तुम्हें दो मिसालें देती हूं आवत की बेगम हजरत महल और जहांसी की रानी लक्षमी बाई इन दोनों ने अंग्रेजों के चक्के चुड़ा दिये थे 1857 के पहले स्वतंतुरता संग्राम में फिर बहन जी इस लड़ाई में कौन जीता आजादी की लड़ाई एक तिन में नहीं जीती जाती ये लड़ाई 1857 में शुरू ही थी और आजादी हमें मिली पूरे 90 साल बाद अच्छा कोई ये बताएगा कि आजादी हमें कम मिली हाँ 15 अगिस्त उन्निस सेंताली शाबश उन्निस सेंताली शाबश इन महिलाओं का जीवन तो हमारे लिए ए एक लड़ाई है हमें भी आज जहांसी की रानी और बेगम हजरत महल बनना है अब कौन सी लड़ाई है देश तो आजाद भी हो गया ये दूसरे तरह की लड़ाई है अज्यान और गरीबी के विरुद्ध है बहन जी ये लड़ाई जीतंगे कैसे हम पढ़ लिखकर जो कि त बढ़ने लिखने से जब सब लोग शिक्षित हो जाएंगे तब गरीबी अपने आप दूर हो जाएगे तो भेन जी सिच्छा से गरीबी कैसे दूर हो सकेगी जैसे कमला की हुई देखो तुम सब में वो सबसे करीब थी और शादी भी हो चुकी थी उसकी अब देखो कैसे अपने पैरों पर खड़ी है तुम सब में से हर एक कमला बन सकता है महरानी लक्षमी बाई और अजरत महल की कहानी सुनेगे ना हाँ जरूर सुनाओंगी लेकिन आज नहीं जिन लोगों ने आजादी की लड़ाई में भाग लिया था उनकी कहानी तो हमें जरूर सुनी चाह अब इस अक्षर के साथ अगर ओ की मात्रा लगा दी तो बन गया अक्षर ओ मैं आई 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 आगई बेहनों जो अक्षर अब हम सीखने जा रहे हैं वो है छोटा ओ तुम्हारा बहुत ही जाना पैचाना अक्षर है देखो ये गोला एक और गोला फिर ये एक लगी उसके पाद खड़ा डंडा एक और खड़ा डंडा और फिर पही मात्रा वाली लगीर ऐसी और छत्राली लगीर बंड्या अक्षर ओ चोटा ओ एक पर फिर मैं आज नहीं पूछूंगा दर्शन कि तू कहां गया था पड़ी क्यों मुझे पता है तू जहांसी गया था तैनुकी में पता लग गया थे एलो ये कौन सी मुश्किल बात है तेरे गाने से ओ एक तो मैं पूली गया थी पड़ी बढ़ता हूं चांसी जाकर मज़ा आ गया अब तो पूरा शहर नया हो गया जी मगर महरानी चांसी का किला वैसा ही है चांसी के पास है और्चा में महराजा बीर सिंग का बनवाया हुआ किला उसी में है जहांगीर में है जो महराजा बीर सिंग और जहांगीर की दोस्ती की याद दिलाता है महल की दीवारों और छटों पर बनी सुन्दर तस्वीरे अभी तक मन महुती है और दूर दूर तक फैली है कले की दीवारे वहां की हर हर चीज हमें आज भी जासी की महराणी लक्ष्मी बाई की बहादुरी की कहानिया दोराती हुई लगती है अब तो जी ये जगहाद दो बातों के लिए मशूर है दो बातों के लिए मशूर है वारानी लक्ष्मी बाई के नाम से दूसरी है कि लोग की रेल से उतर के सीदे खजुराओ के मशूर मंदिर वेखने जाते हैं तू गया था वहाँ पर? नहीं जी, क्योंकि मैंनू वापसी लई समान मिल गया सी इच्छा जरूर है अगर दुबारा मोका मिला तो खजुराओ जरूर जाओंगा जरूर जाना और तुझे भी साथ लाया के चलूंगा पंडता आहां जूर नहीं देखो, ये जंडा कैसे लहराता हुआ उपर जा रहा है पहचाना न, अपने देश के तिरंगे जंडे को जंडा ज, ज, पिपिंदी, ड, आ, जंडा जंडा उचा रहे हमारा जंडा ज, ज, पिपिंदी, ड, आ, जंडा ज, ओ, बिंदी, प, ड, आ, इ, जंडा जूपड़ी, गाउं में बनी साफ सुत्री जूपड़ी भी रहने के लिए बहात अच्छी जगह है जूपड़ी इस तस्वीर को देखा, पहचान गये न जाडू, ज, आ, र, बड़े उकी मात्रा, जाडू, ये तो सब की घर में होती है, भई सफाई इसी जाडू से ही तो होती है, जाडू सावन में जूला जूले में कितना मज़ा आता है, लेकिन इस जूले पर कौन जूल रहा है, अरे भई, ये तो जूला शब्द खुद ही जूल रहा है, जो इन अक्षरों से मिलकर बना है ज, बड़े उकी मात्रा, ल, आ, जूला ज, उ, ल, आ, जूला जंडे की तरह लहराता, ये अक्षर है ज, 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 जिससे जंडा शब्द बनता है आईए, अक्षर ज, कैसे बनता है, देखे बड़ी इत तुम्हें यादी होगे, बड़ी इके उपर वाले चांद को तोड़ कर यहां रखो और इसे मिलादो जंडे वाले जंडे से तो बन गया अक्षर ज, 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 जुब आप सुबा सुखर उते हैं तो पाहां सब कुछ भीगा भीगा आसा लगता है ये बारिश नहीं होती। इसे कहते हैं ओस इसकी हलकी हलकी बूंदे पड़ती है और लगता है कि सब कुछ फीग गया ओस ओस इस दर्वाजे की ओट से क्या आया हरे ये है ओट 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 तुम लोग भी तो ओट में से जाग कर देखती हो क्यों घुंगत की ओट से ओट ओट ये क्या है ओखली ओकी मात्रा ख ल बड़ी ए की मात्रा ओखली ओखली भी अपने किपने काम आती है धान वगेरा इसी में कूटते हैं न ओख ली ओखली ओ सा ओस ओ टा ओओड ज़ प्लु की मात्रा ल आका डुन ल ग्रक मुच्छ ओड़ी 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 ज़ अब्स्यक्तव अबी प्लू की मात्रा जाडू बेहनों हमें आज सीखना है एक अक्षर ठ और छोटे उकी मात्रा नमस्ते नमस्ते बैठीए आपने मुझे बुलाया था मेंजर साब जी आपसे मिठाई खाने थी मिठाई तो आपको जरूर मिलेगी जी पहला दिन से मिले यह है मेरे पती कमल नमस्ते यह कहीं बाहर गए थे हाँ जी पर कुछ दिनों के बाद ये भी यही आजाएंगी काम में मेरी मदद करने के लिए अच्छा वाजव आपने हमसे इनकी मुलाकात करा दी हाँ क्योंकि यह इसलिए भी जरूई था ना क्योंकि बैंक में काम करने के लिए कल से तो यही आया करेंगे मन्जर साब आप किरपा करके इनकी मदद कर दिया करना जी हाँ जरूर यह मेरा करतब्य है अब आप बताइए मिठाई कब खाएंगे वज़े नहीं कूछेंगे आप मेरे को मालूम है जी मेरा दूसरा लोन भी मंजूर हो गया आपकी स्कीम इतनी अच्छी थी उसको जो मंजूर हो नहीं था अच्छा तो आप यह बताईए चेक अब लेंगे आप अब हमारे खाते में जमा करा दो ठीक है हो जाएगा मन्जर साब एक बिल्ती है आपसे वो बात यह है ना कि मैं और जी थोड़ा बहुत तो पड़ लिखे है पर यह जो बैंक और कारखाने का हिसाब किताब है ना बड़ा मुश्किल है तो देखिए जहां तक बैंक का हिसाब है तो उसकी चंता आप ना करे हम लोग है ना अब रहा कारखाने का तो कुछ दिन मैं आपके साथ लग जाऊंगा और मुझे उम्मीद है कि आप लोग सीखी लेंगे धने बाद मारेजर साब बहुत बहुत धने बाद अच्छा अब हम चलते है ना ये तमाटर वाला अटा याद है ना हरे ये थक थक किसके आवाज है ये हतोड़ा क्या कर रहा है थक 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 अरे इसने तो बना दिया अक्षर थ थक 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 बन गया अक्षर थ आज तो बहनों मैं बड़े ठाट से आई हूँ जी हाँ और आज मालूम है कौन सा अक्षर लाई हूँ वो है अक्षर थ था लिखना तो बहुत यासान है तुम लोग हैरत में रह जाओगी कि यह कितना असान है तो बहनों देखो चोटा खड़ा डंडा अट डंडे से मिला कर ये चोटा सा गोला पूरा गोला ऊपर क्या है वही चत वाली लग्वी एक बार फिर देखो समझा गया ना अक्षर था खाट बाट वाला अच्छा अंदर चलती हूँ फिर मिलूंगी नमस्ते अरे ये उंगली में क्या पहना है अ अपिपिंदी ग बड़े उकी मात्रा थ बड़े की मात्रा ये है अंगूठी उंगली में पहनी है अंगूठी थ, प, प, आ, प को आधा करने के लिए डंडा हटाया बन गया थप्पा थप्पा अप्पा नचर लग जाएगी मेरी बहु कहां अच्छा एक बात तो बता मेरे बारे में कुछ कहे थी क्या कहे थी कि फोरन अम्मा जी को ले आओ तुने तो एक बार भी नहीं काम मा चलवा कैसे काम तु वहाँ जाकर फिर लड़ना चुरू कर देगी हाँ हाँ बावली जो हूँ मैं सर पे मेरे सींग निकलाए है जो सारी दुनिया से लड़ती फिर हूँ पहले भी तो लड़े थी ना बेटा पहले तो मैं गुर्बत से लड़े थी हरे पेट की मार बहुत बुरी होवे है बिटा मैं उससे नहीं फूख से लड़े थी रोटी की फिकर मत ही कर कमला के लिए इतना कमाव है कि दस-दस आदमें वो घर बिठा के खिला सके चलो ये तो अच्छा हुआ पर तेरा क्या होगा बिटा मेरा तो काम लग भी गया ममा कमला के संगी काम करूँगा मैं खूब अच्छी पगार मिलेगी अच्छा ये तो बहुत अच्छा हुआ पर जोरू से पगार लेगा बेसरम अरे उसके साथ तो मुफ़त में काम करियो ये सीटी तो आपको याद होगी जी हाँ इस सीटी से बनती थी बड़े उकी मात्रा और अगर हम इस बड़े उकी मात्रा को उल्टा कर दे इस तरह हैं तो बन जाती है छोटे उकी मात्रा ये है बड़े उकी मात्रा बन गई छोटे उकी मात्रा बेहनों अब जो मैं लेकर आई हूँ वो है छोटे उक्य मात्रा बहुत ही आसान है छोटे उक्य मात्रा को लिखने के लिए सबसे पहले क्या क्या चोटा सा गूला और गोले से मिलाकर एक तेड़ी लखी ये हो गई छोटे उक्य मात्रा एक बढ़ फिर देखो भोट्टा देखकर मुँमें पानी आ गया ना भ छोटे उक्य मात्रा ट जिसके नीचे लट्च ऐसी लकीर है ता भोट्टा ब छोटे उक्य मात्रा ख आ र बुखार बुखार हो तो डॉक्टर से जाज कराएं बुखार अज्षय, अज्षय कमला, अपनी पती और माहीँ सेवा खना हमारी कमला तो लाखों में एक है भेंजी अजी भेंची कमला तो शुरू से हीहीरा थी बिलपूल अच्शय कमल, तुम तो खुदी समझेरो की पमनी, कमला का द्यान रखना हम फेल जी, आपने तो हमारी कमला का जीवन ही सुधाय किया, उसे बिज्ज्या जी है आपने, आप शिक्षा को इतना महत्व देती है अरे, कमला को देखने के बाद कौन नहीं देगा भला ये तो मैं तब मानूंगी, जब आप स्कूल आना सुद्धाई जल्या, मेरी उमर क्यों है? हाप, आईए तो सही, इसमें क्या है? अच्छा, अच्छा तो आउंगी पैसे कमला पड़ गई, कमल पड़ गया तो मैं क्यों अनपड़ू? आउंगी भेंजी, जरूर आउंगी जरूर हाँ जरूर तन हम अपने नय कारखाने में जाएंगी अब ने चाहते हैं, इसका उर्धातन एक आरतो के इन तो बहुत अच्छा विचार है तो पिर आप आउगी ना, उर्धातन के ने? नहीं कमला इसका उर्धातन तो ऐसी आरतो को पहना चाहिए जिसने बच्पन से लेकर अब तक हुँम मेहनत की हुए गुर्या, तुम्हेरे के चिठी लिखे हुए ज़ुर्या, ज़ुर्या, जब जा हुए जा जा एक, जा हुए तक है कठ पुतली का तमाशा सबने देखा होगा बहुत अच्छा लगता है ना कठ पुतली क ठ प छोटे उंकी मात्रा त ल बड़ी की मात्रा कठ पुतली प छोटे उंकी मात्रा प ल पुल नदी के इस ओर से दूसरी ओर जाने के लिए बनाते हैं पुल पुल अधा पा पा का डंदा थप पुल न दू करो हुकी मात्रा त पड़ी की मात्रा अंगुठी चोरा हा चोरा हा जीवन ऐसा चोरा हा जीवन भर मेलत की जगर पे हमको चलते जाना है रहा में शिक्षा दे चला के रहा में शिक्षा दे चला के अपनी मंजिल पाना है चोरा हा चोरा हा जोरा हा जोरा हा जोरा हा जोरा हा झाल झाल